खबर मद्धु प्रदेश के बवई से यहाँ पर पूर मंतरी और कॉंग्रेस के वरिष नेता राजा पटेरिया जेल से रिहा हो गए हैं जिसको लेकर कारी करताओं में जश्न का बाहूल है बता दें कि राजा पटेरिया पिशली धाई महिनी से उपए जेल पवई में बंद थे राजा पटेरिया को प्रदानमंतरी मोदी के खिलाफ अपती जिनक टिपड़ी करने पर गरफ्तार किया गया था वहीं जिल सर यहां होने पर राजा पटेरिया ने मीडिया से कहा कि जेल महत्मा गांधी विश्विधाले कृष्णागार है जो मुझे तीर्थ के समान है मैं देश्व के प्रती चिंतन के लिए सभी का धनिवाद है और हमारे दोस्त हमारे नेता प्रतिपक्ष डाक्टर गोविन सिंग का हमारे साथी हमारे हमारे επाध्यू Wenti के प्रइवार का से हमेशा संपर्क में हमारी पत्नी और पुत्र के रहे और परिवारदनों के रहे और हमारे दोस्त हमारे नेता प्रथिपक्ष डाक्टर गोविंद सींग का हमारे साथी हमारे अध्यक्ष रहे PCC चीफ अरोने आदोजी का मैं बहुत आभारी हूँ और हमारे राजनेते गुरू रहू ठाकुर का जो हमसे संबाद हुआ और हमारे मित्र और हमारे नेता रहे शरद्यादो की पत्नी के संदेश मुझे प्राप्त हुआ स्वर्गवाशी होगे पिछले दिन सरद्याद HOW जैँ और उनकी लड़की भुल भुल का उनके हम बहुत आभारी है हमारे मित्र केशी तॹर कहम बहुत आभारी है ओधya चार अन्याय है उसके खात्मे के लिए से जिन्दगी बुद्धार के लिए खर्च करूंगा और पवई तो हमारा जमीनी का काम है यहां तो लगातार संगर करता है जेल के अंदर कैसा रहा है जेल के अंदर सबसे बड़ी जो हमने अनुभूती पराफ्त की इस देश को जातने खाया है तीन हजार साले को देश गुलाम जाती के कारण वहां यहां पंडेटों सूद्रों मैतरों बसोरों हरिजन और आपका आदिवासी एक साथ खाना खाता है और एक साथ बनाता है एक साथ रहता है जात खतम होगे हिद्न मुसल्मान कोई लड़ाई नहीं हो रहा है यह यह तो सबसे सांदार जगह है